मैंने ये सारे मुद्दे उठाए और ये सुनिए नरेंदर मोदी जी का जवाँ संसत के बजट सदर के दोरान लोग सभा में धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा के दोरान कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने अडानी के मुद्द पर केन सरकार पर जम कर निशाना साधा था अब एक वीडियो जारी करते हुए कॉंग्रेस के पूरो अध्यष राहूल गांधी ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी पर तीखा कटाक्ष किया है वीडियो की शुरुवात में राहूल गानी कहते हैं मैंने नरेंदर मोदी जी और अडानी के रिष्टे को लेकर सच्चाई बोली तो उसे हटा दिया गया उसे मैंने नरेंदर मोदी जी और अडानी जी के रिष्टे के बारे में सच्चाई बोली हिंदुस्तान के धन को किस प्रकार लूटा जा रहा है ये सच्चाई पार्लिमंट के रेकोर्ड से मिटा दी गई बिना एक्सपिरियंस के कोई भी बिजनस शुरू करना और उस बिजनस में देश के सबसे बड़े कॉंट्राक्ट उठा लेना प्रधान मंत्री जी ये जादू सिर्थ अदानी जी के लिए वीडियो मागे बताया जाता है कि नॉवंबर 2018 में अदानी को देश के छे बड़े एरपोर्ट दे दिये गया इस दोरान राहूल गांधी ने आरोप लगाए कि अदानी के पास एरपोर्ट के संचालन और प्रबंदन का कोई अनुभाव नहीं होने के बावजूद उन्हें देश के बड़े एरपोर्ट का जम्मा दे दिया गया राहूल आगे कहते हैं संसद में मैंने सच्चाई बोली नरीद्र मोधी जी और अडानी जी के रिष्टे के बारे में सच्चाई बोली हिंदुस्तान के धन को किस तरीके से लूटा जा रहा है उस बारे में सबूत देकर सच्चाई बोली मेरी टिपनियों को संसद की कारवा प्रधान मंत्री द्वारा उन पर निशाना साधने के लिए दुशन्द कुमार की रचना की दो पंक्तियों का उलेक किये जाने को लेकर भी जवावी प्रहार किया प्रधान मंत्री ने कटाक्ष करते हुए दुशन्द कुमार की दो पंक्तियां सुनाई थी अब राहूल गांधी ने भी इसके जवाब में दुशंद कुमार की ही दो पंक्तिया सुनाई है मतादे कॉंग्रेस पार्टी का शेयर किया गई ये वीडियो का की तीजी से वारल हुराय प्रेंका गांधी ने भी वीडियो को शेयर किया है झाल